बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं कि सर YouTube पे अगर हम रोज तीन Video अपलोड करें, चार Video अपलोड करें, पांच Video अपलोड करें, दस Video अपलोड करें तो उससे क्या होगा, क्या बेनिफिट होगा, क्या नुकसान होगा। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि YouTube पर अगर आप डेली Video अपलोड करते हैं और मल्टीपल Video अपलोड करते हैं तो आपको उसका क्या बेनिफिट हो सकता है और क्या नुकसान हो सकता है। वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव है तो अभी से लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि creator guide चैनल पर ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहती है। तो देखिए यहाँ पे चीज ये है कि YouTube पर दो तरह की वीडियोस हम अपलोड करते हैं, एक होता है शॉर्ट्स और एक होता है भाई साहब आपका लॉन्ग वीडियो। तो अब यहाँ पे एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं कि YouTube पे ये तो आपने सुना ही होगा कि कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। कंसिस्टेंसी के बिना तो आप किसी भी सोशल मीडिया पे ग्रो नहीं कर सकते। लेकिन लोगों के दिमाग में यह होता है कि कंसिस्टेंसी का मतलब यह है कि भाई साहब बस Video डाले जाओ डाले जाओ, एक दिन में पांच डाल दो, दस डाल दो, या फिर डेली Video डाल दो। कंसिस्टेंसी का यह मतलब बिल्कुल भी नहीं है। कंसिस्टेंसी का मतलब यह है कि आप अपना जो चैनल है उसके हिसाब से खुद चुने कि भाई मेरे को एक वीडियो वीक में डालनी है, दो वीडियो वीक में डालनी है, डेली डालनी है, या एक दिन में दो Video डालनी है, एक दिन में तीन Video डालनी है। तो जो हम चुन लेंगे उस पर हमेशा उसी टाइम पर वीडियोस अपलोड करते रहने को कंसिस्टेंसी कहते हैं। अब बात करते हैं कि एक दिन में हम कितनी वीडियो हमें अपलोड करनी चाहिए। तो देखिए एक सिंपल सा फंडा ये है कि अगर आपका चैनल नया है और अगर आप लॉन्ग वीडियो डालना चाहते हैं तो आप एक दिन में एक Video अपलोड करेंगे तो भी आपको सही रहेगा, क्योंकि आपकी कंसिस्टेंसी बन रही है, डेली Video आप अपलोड कर रहे हैं। और अगर आप एक दिन में दो Video अपलोड करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं, आप एक मॉर्निंग में कर दें, एक इवनिंग में, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप एक दिन में तीन तीन Video अपलोड करेंगे तो हो सकता है कि जो आपकी ऑडियंस बन रही है वो सोचे कि यार तीन Video तो इसी बंदे के देखनी पड़ती है और फिर बाकी और भी क्रिएटर्स को वो लोग फॉलो करते हैं, तो हो सकता है कि आपकी तीन Video में कोई ना कोई Video पिट जाए। तो अगर आपको करना है तो या तो एक ही Video डेली अपलोड करें या मैक्सिमम से मैक्सिमम आप एक दिन में दो लॉन्ग Video अपलोड कर सकते हैं, एक मॉर्निंग में एक इवनिंग में, इससे ज्यादा मत करें। अच्छा, अब बात करते हैं YouTube के नियम की। तो YouTube का भी एक पॉलिसी है कि अगर आप चौबीस घंटे में तीन Video से ज्यादा अपलोड कर देते हैं तो वो जो आपके जो मतलब सब्सक्राइबर होते हैं उनको जो नोटिफाई करता है, नोटिफिकेशन भेजता है। तो सिंपल सा फंडा YouTube का यह है कि वो चौबीस घंटे में बस तीन ही Video का नोटिफिकेशन भेजता है, अगर उससे ज्यादा आप करोगे तो उसका नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। बात करते हैं शॉर्ट के केस की। तो देखिए शॉर्ट में क्या होता है कि ज्यादातर जो Video चलती है वो नोटिफिकेशन से नहीं चलती, मोस्टली सर्च से भी उतना नहीं चलती, वो चलती है स्वाइप अप फीड से। तो स्वाइप अप फीड में बस वो स्वाइप करते रहते हैं और वीडियोस आती रहती है। अब इसमें अगर मान लीजिए आप तीन Video भी अपलोड कर देंगे डेली तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि तीन Video अपलोड करेंगे तो उसके बार बार वो स्वाइप अप में आएगी, वो बार बार Video देखेगा। बार बार Video अगर कोई शॉर्ट्स आपके देखता है तो YouTube उसको और आपकी ज्यादा शॉर्ट्स दिखाता है। जैसे मान लीजिए आपने किसी का आज एक शॉर्ट्स देखा फिर उसी क्रिएटर के आप चार पांच शॉर्ट्स देख लीजिए। अब आप जब भी स्वाइप अप करेंगे तो उसी क्रिएटर का कोई ना कोई शॉर्ट्स आपके सामने प्ले हो जाएगा, चाहे वो उसने पहले अपलोड किया हो या उसका वो नया शॉर्ट्स हो। तो अगर आप शॉर्ट्स के केस में कर रहे हैं तो आप तीन Video भी अपलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आप एपिसोडिक शॉर्ट्स बनाते हैं, जैसे part one, part two, part three, part five, आपने देखा होगा ऐसे शॉर्ट्स बहुत चलते हैं, तो वो आप एक दिन में तीन भी कर देंगे अपलोड तो भाई आपको बेनिफिट ही है अगर आपका चैनल नया है तो, क्योंकि लोग जैसे पार्ट वन देखेंगे फिर पार्ट टू चाहिए, फिर पार्ट थ्री चाहिए, उनको जल्दी मिल जाएगा। और अगर आप नहीं करेंगे, अगर आप एक शॉर्ट्स डेली डालेंगे तो भी कोई नुकसान नहीं है, ये भी आप कर सकते हैं, ज्यादा भी डाल सकते हैं। एक चीज है जो आपको बाद में जाके नुकसान देगी। अभी अगर मान लो मैंने नया चैनल बनाया और मैं सोचता हूं कि अगर मैं भाई डेली दो लॉन्ग Video अपलोड कर सकता हूं तो आप कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको लगता है कि मैं डेली तीन शॉर्ट Video अपलोड कर सकता हूं तो भी कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप पहले ये सोच लीजिए मैं कितने दिन तक ये कर पाऊंगा। हो सकता है आप चार पांच महीने बाद ये काम ना कर पाए, बहुत सारा कंटेंट आप ऑलरेडी बना चुके होंगे, उस टाइम फिर कंटेंट की आपको प्रॉब्लम आएगी और आपकी फिर कंसिस्टेंसी टूट सकती है। तो सारी प्लानिंग लेके चलिए। लेकिन अगर आप लॉन्ग Video बना रहे हैं तो एक दिन में दो Video से ज्यादा बिल्कुल अपलोड मत कीजिए। और अगर आप शॉर्ट Video बना रहे हैं तो भैया तीन Video बहुत ज्यादा हो जाती है। आप डेली एक शॉर्ट्स बनाइए, दो बना दिए, तीन मैक्सिमम है, इससे ज्यादा बिल्कुल भी मत बनाइएगा। और अगर आपको ये समझना है कि भाई मल्टीपल Video हम डाले जाएंगे डाले जाएंगे उससे चैनल पे इफेक्ट क्या पड़ेगा, तो भैया कोई भी न्यूज चैनल उठा के देख लेना, कितना भी बड़ा न्यूज चैनल हो, चाहे उसके कितने भी मिलियन सब्सक्राइबर हो, न्यूज चैनल एक दिन में पचास पचास वीडियोस अपलोड करते हैं। या फिर कोई एंटरटेनमेंट का चैनल भी आप उठा के देख सकते हैं, जैसे टीवी चैनल होते हैं, सोनी टीवी वगैरह, इनके वीडियोस भी पचास पचास अपलोड हो जाते हैं एक दिन में। तो आप देखेंगे उनके कुछ ही Video पर व्यूज आते हैं, बाकी Video पर व्यूज आते ही नहीं है, हजार व्यूज भी नहीं आते। उसका कारण ये, वो बहुत सारी मल्टीपल Video डाल देते हैं। अब मान लीजिए यार मैंने किसी चैनल को सब्सक्राइब कर लिया या आपने किसी चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, वो एक दिन में मल्टीपल Video डालेगा तो आप खुद उससे इरिटेट हो जाओगे। इसलिए हो जाओगे क्योंकि भाई उसको और क्रिएटर की भी Video देखनी है, उसने उनको भी सब्सक्राइब कर रखा है। तो इसलिए लिमिटेड कंटेंट बनाइए जिससे आपकी कंसिस्टेंसी भी बरकरार रहे और आपको बेनिफिट भी रहे। और ये सलाह आपको पसंद आई तो लाइक शेयर कर देना, चैनल पे पहली बार है सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करना। इसी तरह की वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए मिलता है वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।